Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं अपनी क्लास ट्वेल्थ की Sociology के Chapter नंबर चार, बाजार एक सामाजिक संस्था के रूप में के बारे में। ठीक है, पार्ट वन होने वाला है इस Chapter का। ये NOTES का लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो एक बार उसे चेक ज़रूर कीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए क्योंकि बहुत सारी अपडेट्स आपको वहाँ पर मिलती रहेंगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर हम ये सारे टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं कि बाज़ार क्या होता है, फिर हम देखेंगे अर्थशास्त्र और बाज़ार और समाजशास्त्र में बाज़ार क्या है, बाज़ार एक सामाजिक संस्था के रूप में क्या है, फिर पूर्व औपनिवेशिक और औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत में बाज़ार की क्या स्थिति थी। इसके बाद के सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे सेकंड वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि आखिर बाज़ार है क्या। तो देखिए, बाज़ार एक ऐसी जगह है जहां उपभोक्ता, ठीक है, यानी जो वस्तुओं को क्या करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, और उत्पादक जो वस्तुओं को क्या करना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं। तो देखिए, बाज़ार एक ऐसी जगह है जहां पर वह लोग आपस में आकर मिलते हैं जो वस्तु को खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं, वो दोनों वहाँ पर आपस में आकर मिलते हैं और व्यापार करते हैं। तो बाज़ार एक ऐसी जगह है जहाँ उपभोक्ता और उत्पादक आपस में आकर मिलते हैं और व्यापार करते हैं। अब वैसे अगर हम नॉर्मली देखें तो बाज़ार के बारे में हम अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं, पर इसका अध्ययन समाजशास्त्र में क्यों किया जा रहा है, यानी ऐसी क्या नई चीज़ है जो हमें समाजशास्त्र में पढ़नी है, उसी के बारे में हम देखेंगे। तो देखिए, अर्थशास्त्र और बाज़ार और समाजशास्त्र और बाज़ार। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि अर्थशास्त्र में बाज़ार का क्या मतलब है। तो अट्ठारहवीं शताब्दी की शुरुआत में उस समय के सबसे प्रसिद्ध राजनीतिक अर्थशास्त्रियों में से एक एडम स्मिथ ने अपनी किताब, क्या नाम था किताब का, द वेल्थ ऑफ नेशंस के अंदर बाज़ार के बारे में समझाया, यानी बाज़ार की जो अर्थव्यवस्था उसके बारे में समझाया। उन्होंने कहा कि जो बाजारी अर्थव्यवस्था है ना, वो व्यक्तियों में आदान प्रदान का एक लंबा क्रम है। आदान प्रदान का लंबा क्रम है मतलब सेल परचेस का एक लंबा क्रम है। ठीक है, अब आप अगर इमेजिन करने की कोशिश करें तो सेल परचेस कब से चलती हुई आ रही है, जब से शायद मानव सभ्यता विकसित हुई है तभी से सेल परचेस चलती हुई आ रही है। तो ये क्या है, ये एक लंबा क्रम है। ठीक है, इसकी स्थापना किसी व्यक्ति द्वारा जानबूझकर नहीं की जाती, यानी किसी भी व्यक्ति ने इसे जानबूझकर स्थापित नहीं किया है, ये अपने आप स्थापित होती है। ठीक है, तो दो चीज़ों की, पहली बात तो ये लेन देन का लंबा क्रम है, दूसरा इसकी स्थापना जानबूझकर नहीं की जाती, और तीसरा पॉइंट है कि भाई हर व्यक्ति जो भी इसके अंदर शामिल होता है ना, वो अपना लाभ बढ़ाने की कोशिश करता है। ठीक है, मान लीजिए अगर एक उत्पादक है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने की कोशिश करता है, और एक उपभोक्ता है तो वो कम से कम में चीज़ खरीदना चाहता है ताकि उसे ज़्यादा चीज़ मिले और उसका लाभ हो सके। तो अल्टीमेटली हर कोई क्या करता है, अपना लाभ बढ़ाने की कोशिश करता है। अब क्योंकि हर व्यक्ति का लाभ ज़्यादा होता है, इसी वजह से समाज का भी क्या होता है, कल्याण होता है। इसको मैं एक बार और अच्छे से समझाता हूँ। मान लीजिए आपके इलाके के अंदर एक दुकान खुलती है। अब ये दुकान किसकी है, ये दुकान है मान लीजिए मोबाइल की। तो आपके इलाके में एक एक मोबाइल की दुकान खुली, तो धीरे धीरे क्या होगा कि बहुत सारे लोग यहाँ पर आएंगे, मोबाइल खरीदेंगे, मोबाइल की एक्सेसरीज खरीदेंगे, अपने मोबाइल वगैरह ठीक कराएंगे। तो आसपास के सभी लोग देखेंगे यार इसकी दुकान अच्छी चल रही है तो मैं भी एक दुकान खोल लेता हूँ।
तो ऐसे करके धीरे धीरे यहाँ पर क्या होगी, बहुत सारी दुकानें खुल जाएंगी, ठीक है। तो इस तरीके से अलग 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 मोबाइल की क्या होंगी, दुकानें खुल जाएंगी। अब एक बात आप मुझे बताइए कि इन चार लोगों को क्या किसी ने बोला दुकान खोलने के लिए? नहीं। इन चारों ने क्या किया, देखा और इन्होंने देखा कि यार फ़ायदा हो रहा है ज़्यादा ही, तो हम भी क्या करते हैं, दुकान खोल लेते हैं। तो इस तरीके से इस व्यक्ति ने एक दुकान स्थापित की थी और धीरे धीरे वो पूरा क्या बन गया, एक तरीके से बाजार बन गया, जहाँ पर लोग आकर अपना मोबाइल ठीक करा सकते थे, नया मोबाइल खरीद सकते थे, ठीक है, या फिर एक्सेसरीज खरीद सकते थे। तो इस व्यवस्था की स्थापना किसी के द्वारा जानबूझकर नहीं की गई, बल्कि अपने आप हुई, ठीक है। अब अपने आप हुई तो कोई ना कोई शक्ति होगी ना जिसने इसकी स्थापना की, तो उसी शक्ति को हम क्या बोलते हैं, अदृश्य हाथ बोलते हैं। तो इसी व्यवस्था को क्या बोला जाता है, अदृश्य हाथ। तो अदृश्य हाथ है क्या? देखिए अदृश्य हाथ वह शक्ति है जिसके द्वारा बाजार की स्थापना हो रही है और वो नियंत्रित हो रहा है, ठीक है, जैसा मैंने अभी पिछले वाले उदाहरण में बताया, ठीक है। इसे अदृश्य हाथ किसने कहा था? एडम स्मिथ ने कहा था। तो बाजार में हर व्यक्ति किसके लिए काम करता है? लाभ कमाने के लिए काम करता है। अगर ये लाभ समझदारी पूर्वक बनाए रखा जाए तो ये समाज के लाभ में यानी समाज के कल्याण में बदल जाता है। यानी मान लीजिए अगर समाज के अंदर पांच लोग हैं, ठीक है, पांचों लाभ कमाएंगे तो अल्टीमेटली समाज लाभ कमाएगा ना। तो इसी तरीके से व्यक्ति का लाभ किस में बदल जाता है? समाज के लाभ में, ठीक है। इसी वजह से इन्होंने खुले व्यापार का समर्थन किया जिसमें सरकार और संस्थाओं का कोई हस्तक्षेप नहीं होता। तो यहाँ से हमें एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि जब हम अर्थशास्त्र पढ़ते हैं ना, तो अर्थशास्त्र में हम बाजार का अध्ययन लाभ और हानि के रूप में करते हैं कि लाभ कहाँ हो रहा है, हानि कहाँ हो रही है, ठीक है। अब देखते हैं जरा समाजशास्त्र में हम बाजार के बारे में क्या पढ़ते हैं। तो अर्थशास्त्र में बाजार को केवल लाभ और हानि से जोड़कर देखा जाता है, जबकि समाजशास्त्र में बाजार की सामाजिक विशेषताओं को देखा जाता है। बाजार की सामाजिक विशेषताएं क्या होंगी? देखिए समाजशास्त्रियों ने कहा कि बाजार सिर्फ एक ऐसी जगह नहीं है जहां पर व्यक्ति सामान खरीदने या बेचने जाता है, ठीक है, बल्कि बाजार में लोग घूमने भी जाते हैं, नए नए लोगों से मिलते भी हैं, अलग अलग संस्कृतियों के लोगों से मिलते हैं, अपने रिश्तेदारों से कभी कभी मिलते हैं। तो इस तरीके से बाजार मेल जोल के एक साधन के रूप में भी देखा जा सकता है। यानी बाजार सिर्फ वो जगह नहीं है जहां पर कोई व्यक्ति सामान खरीदने या बेचने जा रहा है, बल्कि यहाँ पर सामाजिक मेल मिलाप भी बढ़ता है, ठीक है। उदाहरण के लिए देखिए एक बाजार में, अब ये जो ये बाजार है, ठीक है, इसकी भी कुछ सामाजिक विशेषताएं, जैसे कि देखिए एक बाजार में समाज के मजबूत लोगों की दुकानें जो होती है वो केंद्र में होती है, यानी जो बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं वो बीच में होती हैं बाजार के, ठीक है, जबकि जो कमज़ोर वर्ग होता है उसकी दुकानें क्या होती हैं, आसपास होती हैं उसके, जैसे फल सब्जी वगैरह वाले हो गए, ठीक है। इन बाज़ारों में अलग अलग सेवाएं उपलब्ध होती हैं जो अलग अलग समाज के वर्गों से जुड़ी होती हैं, ठीक है। इन बाज़ारों का नियंत्रण भी मुख्य रूप से किन लोगों द्वारा किया जाता है, जो समाज में क्या है, शक्तिशाली है। और साथ ही साथ बाजार को एक सामाजिक संस्था के रूप में देखा जा सकता है इन सब कारणों की वजह से, ठीक है। तो अर्थशास्त्र के अंदर बाजार का मतलब क्या हो गया, देखिए सिर्फ लाभ और हानि से जोड़कर देखा, जबकि समाजशास्त्र में बाजार की सामाजिक विशेषताओं को देखा, ठीक है। अर्थशास्त्र में बाजार लाभ और हानि के कारणों को समझने की कोशिश करता है कि आखिर बाजार में लाभ कब हो रहा है, हानि कब हो रही है और इसको बनाए कैसे रखा जाए। जबकि समाज बाजार यानी जो समाजशास्त्र है वो बाजार के समाज से संबंधित पहलुओं का अध्ययन करता है। अर्थशास्त्र में मांग पूर्ति आदि विषयों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, जबकि समाजशास्त्र में बाजार में स्थित सामाजिक वर्ग वर्ग वगैरह जो अलग अलग है उनका अध्ययन किया जाता है। उदाहरण के लिए इसमें हम अध्ययन करते हैं किसका कि हानि क्यों हुई, हानि के कारण क्या थे, बाजार में स्थिरता कैसे आएगी। जबकि इसमें हम अध्ययन करते हैं कि वर्गों की, अलग अलग वर्गों की बाजार में स्थिति क्या है, यानी जो समाज के अलग अलग वर्ग है उनकी बाजार में स्थिति क्या है, उनका योगदान कितना है। तो इस तरीके से अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र में बाजार अलग अलग है, ठीक है। अब बाजार एक सामाजिक संस्था के रूप में एक उदाहरण से देखते हैं हम कैसे। देखिए बाजार का सामाजिक संस्था के रूप में बस्तर जिले के साप्ताहिक बाजार से करते हैं, तो पूरा एग्जाम्पल है ये। देखिए इस जिले में मुख्य रूप से कौन रहते हैं, यानी आपको किसके बारे में बताया गया है, बस्तर के जिले के बारे में बताया गया, यानी बस्तर के जिले के अंदर जो एक साप्ताहिक बाजार लगता है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से गोंड आदिवासी रहते हैं। कौन रहते हैं? गोंड आदिवासी। यहाँ पर लगने वाले साप्ताहिक बाजार में जनजातियाँ, गैर जनजाति और बाहरी व्यापारी सभी तरीके के लोग क्या होते हैं, शामिल होते हैं। यहाँ पर मुख्य रूप से बनी बनाई वस्तुएं बेची जाती है, खाद्य पदार्थ, खेती और उत्पाद, जंगल के उत्पाद वगैरह बेचे जाते हैं। इसमें अधिकतर खरीदार क्या होते हैं, आदिवासी होते हैं, जबकि विक्रेता यानी जो बेचने वाले होते हैं वो क्या होते हैं, ऊंची जाति से संबंध रखने वाले हिंदू होते हैं, ठीक है। अमीर और उच्च श्रेणी वाले राजपूत आभूषण निर्माताओं की दुकानें क्या होती हैं, बीच में होती हैं बाजार के, ठीक है। जबकि जो स्थानीय आदिवासी वगैरह हैं वो जो सब्जियां वगैरह घरेलू सामान बेचते हैं वो बाजार के बाहरी हिस्सों में बैठते हैं। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि कैसे बाजार के अंदर भी जाति के आधार पर भेदभाव होता है कि लोगों को अलग-अलग जगह बैठना पड़ता है। अब यहाँ से हम देखेंगे कि पूर्व औपनिवेशिक भारत के बाजार कैसे थे और फिर औपनिवेशिक शासन के दौरान बाजार कैसे थे, ठीक है। तो पूर्व औपनिवेशिक भारत से अभिप्राय उस समय से जब भारत पर अंग्रेजों ने शासन स्थापित नहीं किया था, तो अंग्रेजों के आने से पहले की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ऐसा माना जाता है कि उस समय बाजार और व्यापारी क्या थे, स्वनिर्भर थे, यानी वो अपने पर निर्भर थे। व्यापार में रुपए पैसे का चलन इतना ज़्यादा नहीं होता था। अंग्रेजी शासन से पहले भी गांव व्यापार के बड़े-बड़े तंत्रों से जुड़े हुए थे और व्यापार में साझेदारी करते थे, यानी वो भी व्यापार से जुड़े हुए थे, ऐसा नहीं था कि गांव अलग थे, ठीक है। भारत में उस समय जो हथकरघा उद्योग, उद्योग था वो सबसे प्रमुख था, ठीक है। सूती और महंगे रेशम के कपड़ों का निर्यात भी किया जाता था यहाँ से, यानी बाहर बेचे जाते थे, ठीक है। देश में व्यापारी संगठन और बैंकिंग की व्यवस्था भी उपलब्ध थी, जिस वजह से भारत के अंदर और बाहर व्यापार किया जाता था। विनिमय और कर्ज के लिए, विनिमय मतलब लेन देन और कर्ज का मतलब वही जो उधार लेते हैं हम, ठीक है। हुंडी या विनिमय बिल का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। और यह एक कर्ज पत्र की तरह होता था, इसे व्यापारियों द्वारा स्वीकार किया जाता था। तो आप ये देख सकते हैं कि उस समय भी हमारे यहाँ व्यापार किया जाता था और काफ़ी अच्छे तरीके से किया जाता था। फिर औपनिवेशिक शासन आ गया। औपनिवेशिक शासन का मतलब कि जब अंग्रेज आ गए, अंग्रेज कहाँ आ गए, भारत के अंदर आ गए।
तो औपनिवेशिक शासन, अंग्रेजों के शासन की वजह से इस व्यवस्था में क्या आया, परिवर्तन आया, यानी धीरे धीरे ये व्यवस्था क्या हो गई, परिवर्तित हो गई। ग्रामीण क्षेत्रों पर अंग्रेजी शासन ने धीरे धीरे अपनी मज, पकड़ मजबूत की ताकि वह वहाँ पर उपस्थित प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सके। तो धीरे धीरे जो अंग्रेज थे ना वो गाँव की तरफ बढ़े ताकि वो क्या कर सके, उन प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सके। कौन से प्राकृतिक संसाधन जो गाँव में थे, ठीक है, जैसे फसल हो गई, वहाँ पर पेड़ पौधे वगैरह हो गए, ठीक है, उन सब का प्रयोग कर सके। तो सड़कों और रेल मार्ग बनाए गए, जिससे क्या हो गया कि ये जो गाँव वाला हिस्सा था अब ये बड़े बड़े शहरों से क्या हो गया, जुड़ गया, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या होने लगा कि ये जो बड़े बड़े गांव के साहूकार व्यापारी वगैरह थे ना, वो धीरे यानी बड़े बड़े शहरों के साहूकार व्यापारी ये सब गांव में जाने लगे, वहाँ पर ज़मीनें वगैरह खरीद के और वहाँ पर फसल वगैरह करने लगे। तो इससे क्या हुआ कि इस गांव में जो पहले से जनजातीय समुदाय रह रहा था ना, उसका शोषण होने लगा, ठीक है, क्योंकि उसकी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया गया, ठीक है। अब ये जो ये आदिवासी थे जो पहले से गाँव में रह रहे थे, ठीक है, यानी एक गाँव था और ये शहर से बहुत सारे लोग यहाँ आ गए, ठीक है। अब यहाँ पर जो आदिवासी पहले से रह रहे थे उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया या उन्हें खरीद लिया गया। इस तरीके से आदिवासी अपने गांव के अंदर ही क्या हो गए, एक तरीके से मजदूर बनकर रहने लगे। तो इनका बहुत ज़्यादा क्या होने लगा, शोषण होने लगा। इसके अलावा क्या हुआ कि बाज़ारों का स्वरूप बदल गया, ठीक है। इसी दौरान मुद्राओं के चलन में वृद्धि हुई, ठीक है। उससे पहले मुद्राओं का चलन इतना नहीं था, यानी रुपए पैसे का चलन इतना नहीं था, पर अंग्रेजों के आने के बाद मुद्राओं का चलन क्या हो गया, ज़्यादा प्रोत्साहित किया गया कि सब क्या करें, मुद्रा के द्वारा लेन देन करें। ऐसा इसीलिए भी हुआ क्योंकि अंग्रेज जो कर वसूला करते थे वह भी मुद्रा के रूप में वसूला करते थे। अब जब किसानों को आगे मुद्रा देनी पड़ती थी यानी पैसे देने पड़ते थे, तो वो भी क्या करते थे, अपनी फसल को पैसे के बदले ही बेचा करते थे। भारत में कृषि उत्पादों को प्रोत्साहन दिया गया। अब भारत पहले तो हथकरघा उद्योग वाला था, मैंने आपको बताया, पर धीरे धीरे यहाँ पर क्या होने लगा कि कृषि को प्रोत्साहित दी प्रोत्साहन दिए जाने लगा, क्योंकि अंग्रेज क्या करते थे, अंग्रेज भारत से ना कच्चा माल लेकर इंग्लैंड ले जाते थे और फिर इंग्लैंड में उससे बस सामान बनाकर भारत में लाकर उसे बेच देते थे, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर उन्होंने उद्योगों को प्रोत्साहित नहीं किया, बल्कि यहाँ से कच्चा माल ले जाकर क्या किया, इंग्लैंड में जाकर सामान बनाकर अलग अलग जगहों पर बेच दिया। तो इसीलिए भारत से उन्हें सिर्फ क्या चाहिए था, कृषि कार्य चाहिए था। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पर क्या किया, कृषि को प्रोत्साहन दिया ताकि वह कच्चा माल ले जाकर उसे ब्रिटेन में उत्पादित कर सके। तो इससे क्या हुआ, इससे भारत के कपड़ा उद्योग पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। अब ये कैसे पड़ा, देखिए हुआ क्या कि जो अंग्रेज थे वो यहाँ से कपास वगैरह कच्चे माल के रूप में ब्रिटेन ले जाते थे और फिर वहाँ पर मशीनों से कपड़ा बनाकर उसे वापस भारत ले आते थे। अब क्योंकि वो मशीनों से बनता था ना, इसीलिए वो सस्ता पड़ता था, ठीक है। तो अब जो भारत के अंदर हथकरघा उद्योग थे, यानी जो कपड़ा वगैरह बनाया करते थे, ठीक है, वो सब क्या होने लगे, उनका कपड़ा महंगा पड़ता था क्योंकि वो हाथ से मेहनत करते थे। तो इस वजह से जो भारत का हथकरघा उद्योग था कपड़ा उद्योग था उसको क्या होने लगा, नुकसान होने लगा, ठीक है। और इसी वजह से ब्रिटेन के अंदर तो ये सब बढ़ा, जबकि भारत को इसका क्या हुआ, नुकसान उठाना पड़ा। इसी के साथ साथ भारत में क्या हुआ कि कुछ सामाजिक वर्गों का उदय हुआ, ठीक है, व्यापारियों के रूप में, जैसे कि आपने मारवाड़ी लोगों के बारे में सुना होगा, इनका जो उदय था वो उसी दौर में हुआ था। तो मारवाड़ी लोगों ने औपनिवेशिक शासन के दौरान व्यापारिक अवसरों का लाभ उठाया और स्वयं को व्यापारियों के रूप में स्थापित कर लिया। तो यहाँ तक हमने देख लिया, पहला पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाता है। NOTES का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं पर्सनल इंटरेक्शन और जो भी आपके डाउट्स हैं उन्हें क्लियर करने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ऐसी और वीडियोस के लिए और एक लाइक छोड़कर जाइए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.